उत्तर प्रदेश में किशोर पड़ोसी ने तीन वर्षीय लड़की को कथित तौर पर बलात्कार किया, एक बॉक्स में दम दिया। यह लड़की सोमवार को घर पर अकेली थी जब उस आदमी ने उसे चॉकलेट की पेशकश की और उसे अपने घर में लाया। उत्तर प्रदेश के रामपुर में एक 18 वर्षीय पड़ोसी ने एक तीन साल की लड़की को कथित रूप से बलात्कार किया और फिर एक बॉक्स के अंदर बंद कर दिया। आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। तीन साल की लड़की को कथित रूप से बलात्कार किया गया और फिर एक बॉक्स के अंदर बंद कर दिया गया। उत्तर प्रदेश के रामपुर में 18 वर्षीय पड़ोसी को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस आरोपी ने बच्चे को चॉकलेट के साथ लालच दिया और उसे अपने घर ले लिया। पुलिस यह लड़की सोमवार को घर पर अकेली थी जब उस आदमी ने उसे चॉकलेट की पेशकश की और उसे अपने घर में लाया। कथित रूप से उसे बलात्कार करने के बाद वह एक बॉक्स में रो बच्चे को फेंक दिया और भाग गया। जब पड़ोसी उसे चिल्लाते हुए सुना तो वे अपने घर पहुंचे, लेकिन वहां उन्हें नहीं मिला। वे लड़की को एक बॉक्स में बंद कर दिया देखने के लिए हैरान थे। उन्होंने पुलिस को बताया कि बाद में उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने कहा, आरोपी को एहसास हुआ कि उसके माता-पिता दूर थे। उसने बच्चे को एक चॉकलेट से लालच कर लिया और उसे अपने घर ले लिया। जैसे बच्चे चीखने लगे और दर्द में रोने लगे, वह डर गया और भाग गया। पड़ोसियों ने बच्चे को बचाया। पुलिस ने कहा, यौन अपराध कानून अधिनियम पीओसीएसओ अधिनियम से बच्चों के संरक्षण के तहत मामला दर्ज किया गया है। इसके अलावा अन्वेषण चालू है।